यहां पर इस कुकर में मैंने ली हूँ पाओ किलो याने 250 ग्राम बॉनलेस टिकन इसमें मैंने एक छोटा चमच अध्रक लस्टन का पेस्ट डाली हूँ अभी मैं इसमें आदा चमच के जितना नमक दालूँगी आदे छोटे चमच के जितना मैं इसमें ब्लैक पेपर पॉडर डालूँगी आदा क्लास मैं इसमें पानी डालूँगी और कुकर की लीड लगा के इसे बॉइल होने के लिए रग दूँगी कैसे आप लोग साब उमीद करते हूं सब खैरियत से ही होंगे और अलहम्दलिल्ला मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ तो एक बार फिल से वेलकम है आप लोगों का रिस ब्लॉक्स के चैनल पे तो आज मैं कोई व्लॉग नहीं बलके एक रेसेपी शेर कर रही हूँ जो रमजानी स्पेशल रेसेपी है जिस रेसेपी का नाम है चिकन कटलेस रेसेपी के लिए दिंजिन चीजों की जरूरत है वो मैं आप लोगों के साथ शेर कर लूँ यहाँ पर ली हूँ यहाँ पर मैंने चार आलू ली हूँ बॉयल करके इसे मैंने मैश कर ली हूँ उसके अलावा मैंने एक बड़ा चमच यहाँ पर कॉन फ्लोर ली हूँ एक चोटा चमच भरके मैंने धनिया जीरा पॉडर ली हूँ एक चोटा चमच भरके मैंने चलीफ लेग ली हूँ और न जो जो चीजे रगेंगी मैं आप लोग के साथ शेयर करती रहूंगी यहाँ पर जो मैंने चिकन बॉil कीती उसका स्टॉक मैंने निकाल ली हूँ इसे भी मैं यूज करूँगी पूरा हमें यूज नहीं करना है जिसकी जितनी जरूरत होगी बस हम उतना ही यूज करेंगे बताती हूँ आगे चल के पैन गरम कर दी हूँ और इसमें एक चमज बस ऑईल गरम की हूँ अब मैं इसमें एक चमज भरके यहाँ पर बटर दालूँगी बिसमिल्ला रख्मानी रहीम तो बटर से पहले हमें ओईल गरम करना है वरना फिर बटर जल जाती है इसवजा से तो एक बड़ा चमज भरके हमें इसमें बटर दालनी है मेल्ट हो जाए तो हम इसमें गाजर दाल देंगे गाजर के अलावा आप लोग इसमें फ्रेंच भी दाल सकते हैं लेकिन मैंने नहीं डाली हूँ क्योंकि हमारे घर में पसंद नहीं करते हैं इसवजा से इसे देड़ से दो मिनट बटर में अच्छे से फ्राइ करेंगे ताके इसमें इसे जो पानी है वो सूख जाए क्योंकि गाजर से पानी डिलीज होता है इस वजा से इसका करळेड़ से दो मिनाट एक सारी चीज़े एकसाथ डाल देंगे इन उन शारी चीज़ें को करेंगे अच्छे से मिक्स चिली प्लेग और कॉन्फोर और धन्या दीरा पॉर्डर नम्मक को गेरा दाल देंगे इसे भी करेंगे अठ्छिस से मिक्स अब बचा चिकन इस्टोक डाल देंगे सारा नहीं डालना है बस आदे कपके जितना डालना है करेंगे हम इसे मिक्स अब लालू दाल दूंगी और इसे भी सारी चीजों में अच्छे से करूंगी मिक्स अब इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी ठंडा होने के लिए फिर मैं आगया आप लोगों से शेर करती हूँ यह better ह kelu página हो चुका है और इस तरह से मैंने एक plate में oil ली हूँ और मैं से इसे शेप दी हूँ यह देखिए इस तरह से आप जो चाहे शेप दे सकते हो कट्राश 우리가 only différence पहले मैं पूरे करलूं फिर आप लोगो के साद शेयर करती हूं देखिए सारे कटलेस को मैंने शेप दे दी हूँ, मैंने इस तरह से शेप दी हूँ, तो 250 ग्राम चिकन में मुझे 30 कटलेस बने हैं माशालल से, तो है ना ये बजट फ्रेंडली रेसेपी, तो इस रमजान आप लोग इसे ज़रू ट्राइ करें उसके अलावा, यहाँ पर दे तो मैं और मेरा बेटा भी इस तरह से खाएंगे, और मैं इसे इस तरह से लंच बॉक्स में भी दूँगी, तो यह सारे मैं अभी फ्राइ नहीं करूँगी, बताती हूँ आप लोगों को, इस फाटी में मैंने दो अंडे तोड़के इसमें सिर्फ नमक, मिक्स करके इसे इस तरह से ब्रेट क्रम्स में दालूँगी, यह देखिए इस तरह से, और यहाँ पर रखती जाओंगी मैं, सारो को मैं इसी तरह से कर लोगी, यह देखिए सारो को मैंने ब्रेट क्रम्स और अंडे में, अंडे की कोटिंग कर चुकी हूँ, यहाँ पर मैंने ब्रेट क्रम्स की कोटिंग नहीं की क्योंकि मेरे अजबेंट को नहीं पसंद तो कुछ उनके लिए अलग रखी हूँ बाकी सारों की मैंने ब्रेट क्रम्स और अंडों की कोटिंग कर दी हूँ इस स्टेज पर आप लोग इसे वन मन्त के लिए फ्रीज करके भी रख सकते हो रमजान के लिए तो कुछ में फ्रीज करके रख दूँगी तो ये वन मन्त तक खराब नहीं होंगे क्योंकि इसमें सारी चीजे मतलब कुक है कुछ कच्छी नहीं है तो इस सवजा से ये खराब नहीं होंगे तो अभी फिलहाल तो मैं इसे थोड़ी देर के लिए फ्रीजर में रख रही हूँ स मैं इस कटलेस को निकाल के उस ओयल में फ्राय करूंगी आप लोग को रमजान में इसी तरह से करना अगर आप लोग इस तरह से मेरे तरीके से बना कर फ्रीज करके रखोंगे तो बस इस तरह से फ्रीजर से निकाल के हमें फ्राय करने होंगे ये देखिए एक एक करके मैं इ इंशाल्ला आप लोग को पसंद आएंगी घर में सबको इतनी पसंद आएंगी कि इसे दुबारा बनाने की फर्माईश की जाएंगी इंशाल्ला आप मैं कर दूँगे इसकी साइट चेंज ये देखिए कितना अच्छा गुर्डन ब्राउन हो चुका है देख सकते हो आप लोग बहुत ही अच्छा कलर आया है इस पर और ये उपर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट होते है बहुत ही यमी यमी से बनते है ये इसे आप मतलब पाव के साथ नान के साथ या फि करके तो ये हो चुके है डन और अब मैं इसे और से निकार के टीश्यू पेपर पे रखती जाऊंग अब हो कटलेस में फ्राइब कर रही हूं जो विडाउट ब्रेट क्रम से जिसे इसे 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 कि मैंने बताई थी कि मेरे हजबेन को पसंद नहीं है ब्रेट क्रम में फ्राइब किया हूँ तो मैं उन्हें सिर्फ अंडे में डिप करके इस तरह से उनके लिए फ्राइब करती हूं जो देखिए विडाउट ब्रेट क्रम भी ये बहुत अच्छे से फ्राइब होते है इस सकते हो आप लोग इसका कलर भी कितना अच्छा आया है कितने यम्मी यम्मी से लग रहे है इसे आप पुदीने की चट्मी या टेमेटो सॉस के साथ इंजॉय करेंगे मैंने इसके लिए जो सॉस बनाई हूँ वह भी मैं आप लोगो को शेर तो नहीं करूंगी पर किस तरह से मैंने बर्गर के लिए पेटी बनाई थी वह इस तरह से मैं फ्राइ करूंगी यकीन मानिए बर्गर के टेस्ट में बिल्कुल भी फरक नहीं आएंगा मैंने जो बर्गर के लिए पेटी बनाई हूँ उसका मैंने साइड चेंज कर ली हूँ इतना अच्छा क्रेस्पी लग रहा है यो देखिए अभी से मैंने इसे बाहर भी नहीं निकाली हूँ आवास सुन सकते हो आपको और काफी यमी यमी सी बनी है ये भी मैंने सॉस बनाई ह हुआ है तो अब मैं इसे बर्गर में भी अप्लाई करूंगी और इसे इससे हम कटलेज भी खाएंगे बहुत यमी रखता है तो इस तरह का सौजरी आप लोग रमजान में जरूर ट्राय कीजिए बनाना ये बर्गर पे मैंने चारों स्लाइस पे उपर नीचे सौस लगा द आप लोग रखना चाहे वेज में रख सकते हो लेकिन मैं सिर्फ टोमेटो रख रही हूँ क्योंकि मेरे पास अभी फिलाल अवेलेबल यही है और यही खाते इसके लावा और कोई वेज नहीं खाएंगे घर में तो इसलिए मैं यही यूज कर रही हूं तो देखिए डोनों पर मैंने स्लाइस रख भी हो टोमेटो की अब इसके उपर में यह इस तरह से पैटी रखूंगी देखिए दोनों पर इस तरह से तो एक पीर में दो निशाने हो गए हमारे कटलेज भी बन गए और इस तरह से बर्गर पैटी भी हम बना सकते है घर में और इसे करदूंगी बन यह देखिए इस तरह से इसे भी करदूंगी बन इस तरह से मैंने ओवन की ट्रे निकाली हूँ और इसमें मैं एक एक बर्गर रखती जाओंगी मतलब दोनों बर्गर एक साथी रखूंगी क्योंकि ट्रेव काफी बड़ी है तो इस वज़े से दो से तीन आ जाएंगे लेकिन मैंने सिर्फ दो बनाई हूँ यह देखिए दूसरा भी मैंने इसमें रख दी हूँ रख दू ओवन में यह देखिए मैंने से ओवन में रख दी हूँ रखती हूँ ओवन सिर्फ दो मिनिट का टाइमर लगाऊंगी मैं क्योंकि सब रेडी है इस वज़ा से हमारा बर्गर रेडी हो चुका है तो अब इस ट्रे को मैं निकाल लूँ ओवन से बाहर यह देखिए बिसमिल्ला यह देख सकते हूँ आप माशालला से चिकन कटलेस बनकर रेडी हो चुक अगरा है देख सकते हो आप लोग साथ ही से यहा पर सॉज भी मैंने रेडी की हुँ जैसे के ना बने आप लोग को बताई उसके एहा यहाँ पर यह देखिए चीजी-चीजी बर्गर रेडी हो चुका है तो आप लोग harness सकते हो बिसीत दो बशकना सकते हो बर्गर देख सक आजाए तो प्लीज इसे लाइक कर देना साथ में अच्छे अच्छे कमेंड भी कर देना अल्ला आप सब लोग को हमेशा खुश रखे आबाद रखे अपने हिव्ज़ों आमान में रखे आप लोग भी मुझे अपनी दुआओं में याद कीजेंगा इन्शाल्ला मैं बहुत अधर मिलूंगी एक नई रेसेपी के साथ या फिर एक नए व्लोग के साथ क्योंकि अभी तो रमजान आ रहा है तो रेसेपी इस तो आएंगी ही तो चलिए फिर अब मुझे दीजे इजाज़त तो तब तक के लिए राफीज है टाम के लिए दोब मुझे पत मिलू है